liver शरीर का वो हिस्सा जो तब तक नहीं मर सकता है जब तक उसके 75 प्रतिशत से भी ज्यादा सेल्स डैमेज ना हो जाएं। यानी अगर इस liver के 25 प्रतिशत सेल्स भी बच गए तो liver अपने आप ही खुद को रिपेयर कर लेगा। इस liver के फंक्शन के बारे में तो पूछो ही मत, सैकड़ों फंक्शंस हैं इसके, इतना कि बॉडी में कोई और वाइटल ऑर्गन इतना ज्यादा फंक्शंस नहीं दिखाते हैं। I am sure इतना बोलकर मैं आपको ये बताने में सक्षम हो पाया हूं कि liver कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है हमारी बॉडी के लिए। केवल liver के स्वस्थ रहने से भी आपके बॉडी में कोई रोग ना हो। तो अब जिज्ञासा का मोड ऑन होता है। अब हम ये जानना चाहते हैं कि liver आखिर काम कैसे करता है जो इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है और इसके काम क्या-क्या हैं। चलिए आज आपको इसके बारे में एक एक बात बता देंगे और आपको ये जानकर मजा ही आ जाएगा। देखिए, liver हमारे पेट में बिल्कुल डायाफ्राम के नीचे दाहिनी तरफ होता है, जो कि दो लोब में बटा रहता है। इसका जो दाहिना वाला लोब होता है वो अपने बाएं लोब से छह गुना ज्यादा बड़ा होता है और इन्हीं दो लोब के बीच में से ही हमारा इसोफेगस होकर गुजरता है। हमारा liver गहरे भूरे रंग का होता है, इसके ऊपर एक कैप्सूल जैसी परत चढ़ी रहती है। liver वजन में डेढ़ किलो तक होता है और इसकी चौड़ाई की बात करें, यानी जो दाएं से बाएं तरफ की लंबाई होती है वो लगभग पंद्रह सेंटीमीटर तक होती है। मैंने आपको एक वीडियो में ये बताया है कि हृदय कैसे काम करता है। उसमें मैंने आपको ये बताया था कि हृदय एक महाधमनी से जुड़ी रहती है जिसे कहते हैं एओर्टा। ये बिल्कुल नेशनल हाईवे की तरह होता है जो शरीर में सभी धमनियों से जुड़ा रहता है। यहीं से शरीर के सभी हिस्सों को खून जाता है। इस एओर्टा से एक बहुत बड़ी धमनी जुड़ी रहती है जो कि स्प्लीन से जाकर जुड़ जाती है। उसके बाद एक कॉम्प्लेक्स सिस्टम से जुड़ी हुई रक्त वाहिकाएं हमारे अग्नाशय यानी पैनक्रियाज और पेट से होते हुए हमारे liver से जाकर जुड़ जाती है। liver से ये जब जाकर जुड़ती है तो इसे पोर्टल वीन कहा जाता है। liver में जितना भी खून जाता है उसमें से 80% खून, जिसमें ऑक्सीजन की मात्रा थोड़ी कम ही होती है, वो इस पोर्टल वीन के थ्रू ही liver में जाता है। साथ ही साथ क्योंकि ये पेट, इंटेस्टाइन और स्प्लीन वगैरह से होकर आती है, इसलिए इसमें बहुत सारे पोषक तत्व जैसे फैट, विटामिन, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन वगैरह ये सब होते हैं। उसके बाद इसी एओर्टा से एक और बहुत बड़ी आर्टरी निकलती है जो कि सीधा सीधा डायरेक्ट ही liver से आकर जुड़ जाती है। इसे हेपेटिक आर्टरी कहा जाता है। हमारे liver में जितना भी खून जाता है ना, उसमें से 20% खून इसी हेपेटिक आर्टरी से ही होकर जाता है। और चूंकि ये हृदय से यानी एओर्टा के थ्रू डायरेक्ट हमारे liver में आता है, इसीलिए इसमें ऑक्सीजन की मात्रा भी भरपूर रहती है। चलिए, आप इतना तो समझ गए कि liver में दो बड़ी बड़ी ब्लड वेसल्स आती हैं। एक तो हमारे पेट वगैरह से आती है जिसमें बहुत सारे पोषक तत्व होते हैं, लेकिन उसमें ऑक्सीजन की मात्रा कम होती है, और एक आती है डायरेक्ट हृदय से एओर्टा के थ्रू, जिसमें ऑक्सीजन की मात्रा ज्यादा होती है, लेकिन वो मात्रा में कम होता है, उससे liver को केवल 20 प्रतिशत खून ही मिलता है। अब देखिए, हमें आना है liver के अंदर। जब यह सब खून liver के अंदर आ जाता है तो उसके बाद liver के अंदर ऐसा क्या प्रोसेस होता है जो हमारे जीवन के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। देखिए, जब हम liver को थोड़ा जूम करके देखेंगे तो हम पाएंगे कि liver के अंदर कई सारे हेक्सागोनल शेप के एक संरचना बनी हुई होती है जिसे हेपेटिक लोब्यूल कहते हैं। एक बार इस हेपेटिक लोब्यूल की संरचना को देख लीजिए, ये बिल्कुल एक हेक्सागोनल शेप में होता है और इसके कुल छह कॉर्नर होते हैं। एक अनुमान के मुताबिक liver के अंदर कुल 10 लाख से भी ज्यादा हेपेटिक लोब्यूल हैं। अब देखिए, इन हेपेटिक लोब्यूल के छह कॉर्नर पर जो दो मुख्य ब्लड वेसल्स आ रही थी, हेपेटिक आर्टरी और पोर्टल वेन, वहां से कुछ ब्लड कैपिलरी इन हर एक हेपेटिक लोब्यूल के छह कॉर्नर पर आकर ब्लड मुहैया करवाती हैं और यहाँ से ब्लड एक नालीनुमा संरचना बना देते हैं और ब्लड यहाँ से बहते हुए हेपेटिक लोब्यूल के बीच में एक सेंट्रल वीन होता है, वहां पर जाते हैं। यह जो ब्लड नालीनुमा संरचना से बहकर जाती है उसके दोनों तरफ liver के सबसे मेन सेल्स हेपेटोसाइट्स होते हैं और इसी हेपेटोसाइट्स के पीछे की ओर होता है liver का दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट सेल कुफर सेल, जो रेड ब्लड सेल्स को फैगोसाइट करके यानी उन्हें डेड करके बाइल जूस बनाते हैं। तीसरा होता है हेपेटिक स्टेलेट सेल, जो कि फैट को स्टोर करता है, और चौथा सबसे इंपॉर्टेंट होता है साइनोसॉइडल एंडोथेलियल सेल, जो कि liver में ब्लड को डिटॉक्सिफाइंग करने का काम करता है। देखिए, जब भी liver के इस हेपेटिक लोब्यूल पर दोनों रक्त वाहिकाओं से ब्लड आता है तो जैसे ही ब्लड इस नाली जैसे संरचना की तरफ आता है जिसे साइनोसॉइड कहते हैं, वैसे ही liver के चार मेन सेल्स ब्लड को प्रोसेस करना शुरू कर देते हैं। इसमें होता यह है कि सबसे पहले ब्लड जाता है हेपेटोसाइट्स की तरफ, जहां पर प्रोटीन का सिंथेसिस होने लगता है। ऐसे सेल्स डेवलप होने लगते हैं जो इम्यूनिटी के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है कुफर सेल, जो ब्लड में से रेड ब्लड सेल्स को फैगोसाइट करके बाइल जूस का निर्माण करने लगते हैं। जी हाँ, वही बाइल जूस जो हमारे भोजन के पाचन में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। जब भोजन पेट से छोटी आंत की तरफ बढ़ता है तो चूंकि उसमें बहुत ज्यादा एसिड होता है तो यही बाइल जूस उस एसिड को न्यूट्रलाइज करके प्रोटीन और फैट जैसे चीजों को प्रोसेस करके उन्हें अमीनो एसिड और फैटी एसिड में कन्वर्ट करता है। देखिए, जब liver बाइल जूस बना लेता है तो उस बाइल को इकट्ठा करने के लिए प्रकृति ने हमारे liver के नीचे एक बहुत ही जबरदस्त बर्तन भी बनाया है, उसे कहते हैं गॉल ब्लैडर। ये गॉल ब्लैडर ही वो ऑर्गन है जो बाइल जूस को इकट्ठा किया रहता है जब हम भोजन करते हैं, और वो भोजन जब स्मॉल इंटेस्टाइन की तरफ बढ़ता है तो यही बाइल जूस थोड़ा थोड़ा करके हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन में जाकर हमारे भोजन को पचाने में मदद करता है। और इसी बाइल जूस का निर्माण करना liver का सबसे इंपॉर्टेंट काम है। लेकिन liver का काम केवल इतना ही नहीं है, liver का काम इतना है कि इस पर बहुत सारे वीडियो बनाने पड़ेंगे। मैंने अभी आपको बताया कि liver में एक सेल होता है हेपेटिक स्टेलेट सेल। liver में इस सेल का काम क्या होता है, देखिए, ये सेल liver में कुल liver के वजन का पाँच प्रतिशत होता है और इसका काम liver में फैट और विटामिन को स्टोर करने का होता है और जब शरीर को जरूरत हो तुरंत ही इसे रिलीज करके शरीर में उन पोषक तत्वों की पूर्ति करता है। liver के इन्हीं हेपेटिक लोब्यूल में एक और सेल होता है जो कि liver में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, वो है साइनोसॉइडल एंडोथेलियल सेल। इस सेल का काम होता है कि जैसे ही liver में ब्लड आता है, यह सेल liver में ब्लड को डिटॉक्सिफाइंग करके उसे हेपेटिक लोब्यूल के सेंट्रल वीन में भेज देता है और वहां से ये बिल्कुल शुद्ध खून liver के बाहर जाता है और हृदय में पहुंच जाता है। कैसे? देखिए, liver में बाहर की ओर जाने वाला एक हेपेटिक वीन होता है जो कि हृदय में नीचे की ओर इंफीरियर वेना केवा की ओर जुड़ जाता है और वहीं से ये शुद्ध खून जो कि डिटॉक्सिफाइंग हो चुका है वो अब ऑक्सीजन लेने के लिए हृदय के पास पहुंच जाता है, वहां से फेफड़े पर जाता है और फेफड़े से फिर ये हृदय में पंप होकर पूरे शरीर भर में ये शुद्ध खून फैल जाता है। चलिए आपको इतना तो बता दिया है, अब आपको जाते जाते एक बोनस देते जाते हैं। आपने सुना है ना कि जल्दी जल्दी हेपेटाइटिस का इंजेक्शन लगवा लो या हेपेटाइटिस का वैक्सीन लगवा लो, नहीं तो ये हमें बहुत बुरी तरीके से बीमार कर देगा। आखिर ये हेपेटाइटिस होता क्या है? देखिए, हेपा मीन्स liver होता है, यह एक ग्रीक वर्ड है और आइटिस का मतलब किसी भी तरीके का इन्फ्लेमेशन या इरिटेशन को दिखाने के लिए जोड़ा जाता है। हेपेटाइटिस में liver में एक वायरस आ जाता है जो कि liver को डैमेज कर देता है और इसकी वर्स कंडीशन में liver काम करना ही बंद कर देता है और व्यक्ति मर जाता है। हेपेटाइटिस भी तीन प्रकार का होता है, हेपेटाइटिस ए, हेपेटाइटिस बी और हेपेटाइटिस सी। तीनों ही प्रकार में तीन अलग-अलग वायरस होते हैं जो कि liver को बहुत ही बुरी तरीके से डैमेज कर देते हैं। इसीलिए बचपन में आप में से कई लोगों को हेपेटाइटिस का वैक्सीन लगाया गया होगा ताकि हमारा liver जीवन पर्यंत सुरक्षित रहे। और जो हमारे शरीर में पीलिया हो जाता है ना, उसमें भी liver का थोड़ा बहुत रोल है। पीलिया में यह होता है कि हमारे शरीर में डेड आरबीसी यानी बाइल जूस में बिलीरुबिन का निर्माण बहुत ज्यादा हो जाता है जो कि ब्लड स्ट्रीम में जाकर मिल जाता है और चूंकि बिलीरुबिन का कलर पीले रंग का होता है इसीलिए पीलिया में पूरा शरीर पीले रंग का हो जाता है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि मैं आपको एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट नॉलेज दे पाने में सक्षम हो पाया हूं। अगर सच में ऐसा है तो आप वीडियो को लाइक कर दो और नीचे कमेंट करके कुछ भी बताओ जो भी आपको बताना है liver के बारे में या किसी भी चीज़ के बारे में। मैं इंतज़ार कर रहा हूँ।